कि जैसा कि हम सभी अव्यत है इस वार का जो मारत त्रीस तरिये पंचायत सामाने निर्वाचन 2021 है वो मत पेटिका मत पत्लों के मार्धन से संपादित होना है ओर ग्रफ पत्लों को मत पेटिका कैसे खोलनी इसे मंदार के लिए कैसे तयार करना है और लास्ट में उसको किसका सीख करना है इस प्रकुलिया को समझना भाती बाह कुण है जब आप इसकी टेक्री को समझ लेते हैं तो इसे बड़े आसारी से खोल सकते हैं और बंद कर सकते ह जब बंध मज़ पिटिका, कोई कि हमें सामानता जिस दशा में मिलती है, वो बंद की स्थिति में मिलती है और यह उपर से हमको कुछ इस तरह दिखाई देती है, इसमें एक पत्ती एक तरफ को लगी भी है, और दूसरी मोबाइल पत्ती यहां भी लगी है, यह पत्ती भी भी अपनी ओर खीचते हैं और जैसे यह खीचते हैं तो यह लीवर मोबाइल हो जाता है इस लीवर को अब हम पूरा एंटी क्लाकवाइज गड़ी से उल्टी दशा में पूरा 180 डिग्री हम घुमा देते हैं तो यह फिर से एक बार फिक्स हो जाता है अब यह बापस तो आ सकता है परन्तु अभी और एंटी क्लाकवाइज अभी नहीं गूम रहा है ध्यान रखें कि इसको खीचने के बाद पूरा 180 डिग्री तो यहां जो हमारा वोटिंग वाला स्लिट है जो एक शिद्र है वो खुल जाता है इससे हमें पूरे दिन अपनी वोटिंग करानी होती है अब यह बॉक्स हमारा बड़ी आसानी से खुल जाता है यहां पर मैं पुना आपको दिखाना चाहूंगा यह जो चिद्र था इस चिद्र से हम इस वाली पत्ती को खीचते हैं इस पत्ती जो कि इस लीवर में फस जाती है इसका मूमेंट रोक देती है इसको जो हम खीचते हैं त घड़ी की दिशा की सुयों की दिशा में यह अपने आप होता है और इस तरह यह बंद हो गई है अब यह पेटी की खुल सकती है तो यहां से हमें उगली डालके उस पत्ती को खीचना है खीचने के बाद एंटी क्लाकवाईज घड़ी से उल्टी दिशा में पहले हमें पू तो हल्की सी कटकी आवाज आती है और यह बाक्स हमारा खुली आता है अब हमें बाक्स को मतदान के लिए तैयार करना है तो बहां पर जितने भी उमीद वारिया मतदाता उपस्तित होते हैं उनको हम आप लोकन करा देते हैं कि इसके अंदर कुछ भी नहीं है इसमें कोई मत पहले से इंकित नहीं किया गया है तो सबसे पहले जब भी सह तयार करते हैं तो यह पता लिखा हुआ टेग जो की ऊपर वाला टेक पर जाता है और ये और यह दूनों सामार होने चाहिए वह इसको हम इसके अंदर डालते हैं इसके पाल में हम पेपर स्ट्रिप विशेष मे उनकित करने के पश्चाथ इस खितर को सील करने के लिए इसको हम प्रियोग करते हैं और इसमें हम नीचे हलका सा हाथ का सहारा लेते हैं तो ये बड़ी आसानी से हम बीच के जो खाचे हैं उनमें उसको फृसाने के बाद उना इस तरह से एक तरफ को और बड़ी आसानी से इसी तरह दूसरी ओर को इसे हम जाल देते हैं और डालने के बाद, उपर की तरफ से हम ये देख लेते हैं कि इसका क्रमांग था, वो हमें यहां से दिखना चाहिए तो यह क्रमांग की इस तरफ से जब दिखने लगता है, इसके बाद हम छुप कि यह बहुत ही पतली होती है, डेलिकेट होती है, इसलिए एक दफ्ती का हलका सा पतला सा तुकड़ा जो हमको पहले से दिया जाता है, यहां दफ्ती जो हमारे पास होती है, उससे काट लेते हैं, यहां पर थोड़ा सा गोंद लगाते हैं, और गोंद लगाने के बाद इसको इंसर्ट करके औ और हम इसके सीरों को सीरों पर हलकी सील वैक्स और सील की सहयता से हम इसको प्रोग देते हैं तो यह हो गई हमारी पूरी सीलिंग की प्रक्रिया जैसे ही हमारी सीलिंग की प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो अब हम इस box को बंद कर सकते हैं, यह box आसारी से बंद हो गया, जैसे ही यह 45 डिग्री वाला एंगल हम यहां से हटाते हैं, उसके बाद में यह box बिना इस seal को नष्ट किये नहीं खोला जा सकता है, इसके बाद में हम इसको बापस clockwise गाली की दिशा में 45 बापस ले आते हैं, जैसे ही हम इसको बापस लाते हैं, तो यह slit जिससे हमें पूरे दिन वोटिंग करानी है, वो हमारा छिद्र खुल जाता है, और हम पूरे दिन इससे वोटिंग कराते रहते हैं, चूँकि यह पत्ती अभी फिर राइट में अगर हम पूरी भूम जाती है, तो यह slit बंद हो जाएगी, इसको और इस सील को स्रक्षित रखने के लिए, इस पत्ती को बापस अपनी दशा में लाते हुए, एक पतले तार का टुकडा लेकर, और जो कि हमें पहले से दिया जाते हैं, इसमें डालते हुए, और इसको बड़ी अच्छी तरह से बांद देते हैं, और पूर होते हैं, और आसानी से बाहर निकालते हुए, इस लीवर को इधर घुमाते हुए, और इस पत्ती को पूरा क्लाक बाईश बनेट्टी घुमाते हैं, तो स्लिट हमारा पूरी तरह से बंद हो जाता है, अब इस बाक्स को बिना इस सील को नस्ट किये, बिल्कुल भी इसो खो के टेक को हम इसके अंदर डालते हैं, और डालने के बाद इसमें गाठे लगाते हुए और इसके सीरों को हम वैक्स और सील की साहता से इसकी सीरों को सील कर दोते हैं, धन्यवादे